जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools. दोस्तों दो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल जो बहुत सारे लोग इस समय पर पूछ भी रहे हैं। पहला ये कि क्या luna फिर से Recover हो जाएगा और luna का प्राइस एक डॉलर से दस डॉलर के बीच, या जिस तरह से पहले luna का प्राइस हंड्रेड डॉलर तक था वो चला जाएगा, क्या इसकी जो सर्कुलेटिंग सप्लाई बढ़ाई गई है वो फिर से पूरी की पूरी बंद कर दी जाएगी, जिसकी वजह से फिर से luna कॉइन का प्राइस अप हो जाएगा। इसके बारे में यहाँ पर डिटेल में आपको बताने वाला हूं कि इसको लेकर क्या अपडेट है। दूसरा बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल यह है कि ऐसे कौन से दूसरे Coins हैं जो luna की तरह ही आने वाले समय में आपको धोखा दे सकते हैं, और बहुत सारे लोग इस बारे में अलग-अलग Coins के बारे में राय दे भी रहे हैं। लेकिन इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल के साथ ऐसी चीज लॉजिक के साथ बात करूंगा जो कि आपको खुद को भी पता चल जाएगा कि क्या वास्तव में luna के जैसे और कॉइन हैं जो कि आपको बहुत बड़ा लॉस आने वाले समय में दे सकते हैं, बर्बाद कर सकते हैं, और कौन सी वो करेंसीज हैं जो आने वाले समय में लगातार प्रॉफिट देती रहेंगे। सभी के बारे में बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही उसके पास वाला बेल बटन भी प्रेस कर लें ताकि डेली बेस पर लेटेस्ट crypto currencies का अपडेट यहां पर हम आपको देते रहें। दोस्तों ये तो हम सभी को पता है कि टेरा की जो परफॉर्मेंस थी पिछले दो साल से लगातार बहुत ही ज्यादा जबरदस्त थी। कोई ऐसा समय नहीं आया था जब टेरा की परफॉर्मेंस में कोई गिरावट आ जाए। टेरा यानी luna जिसके बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, लगातार एक जिस तरह से अच्छे शेयर्स होते हैं शेयर मार्केट में, उस तरह से इसका प्राइस लगातार बढ़ता ही जा रहा था। और पिछले दो तीन महीने से चार महीने से बहुत सारे यूजर्स और खुद crypto करेंसी luna के फाउंडर ये बात बोलकर चले गए थे एक न्यूज़ चैनल पर कि luna जो है वो बिटकॉइन को फेल कर देगा, luna का जो मार्केट कैप है वो बिटकॉइन से भी आगे चला जाएगा, luna का जो प्राइस है अभी भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। और इसी सोच में, क्योंकि टॉप टेन crypto currencies में वैसे ही इंक्लूड हो गई थी, लगातार इसकी परफॉर्मेंस अच्छी थी, यही कारण था कि बहुत सारे दुनिया में ऐसे लोग थे जिन्होंने तो अपना पूरे का पूरा पैसा luna में ही लगा दिया था, किसी और कॉइन को खरीदा ही नहीं था। हालांकि मैं तो हमेशा आपको गाइड करता ही रहता था कि किसी एक कॉइन पर तो आप विश्वास ना करो, चाहे वो BTC ही क्यों ना हो, dogecoin ही क्यों ना हो, इथेरियम ही क्यों ना हो, चाहे वो बीएनबी कॉइन ही क्यों ना हो, तो एक पर तो विश्वास मत करो, मल्टीपल करेंसीज रखो। लेकिन बहुत सारे लोग इतने ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस luna के प्रति हो गए थे कि उन्होंने केवल luna में ही पूरा पैसा लगा दिया था। सडनली गिरा और गिरने के साथ साथ क्या हुआ, luna का जो फाउंडर है यहाँ पर एक गजब चाल खेल गया कि वो इसकी जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है उसे लगातार बढ़ाता गया, जिससे luna का प्राइस डाउन होता गया। कुछ लोग इसे बेचते गए तो कुछ खरीदते भी गए। तो बहुत सारे न्यू जो बायर्स हैं, जब luna का प्राइस पाँच डॉलर टेन डॉलर तक चला गया, उस समय पर भी बहुत सारे लोगों ने बहुत भयंकर मात्रा में luna कॉइन खरीदा। उसके बाद टू पॉइंट टू नाइन, उसके बाद और नीचे, उसके बाद और नीचे जाता जाता बहुत नीचे चला गया luna कॉइन का प्राइस। अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि यहाँ पर Binance हमारी सबसे बड़ी crypto करेंसी इसकी एक्सचेंज है, सबसे ज़्यादा पैसा किसी ने अगर लगाया हुआ था luna कॉइन में तो दोस्तों वो Binance कॉइन, Binance एक्सचेंज के थ्रू लगाया हुआ था। अब Binance ने यहाँ पर बहुत सारे पेयर्स luna के Delist कर दिए। अब सवाल यहाँ पर यह भी आता है कि luna जो यहाँ पर Delist कर दी गई Binance से, और अगर आपके कॉइन वहां पर पड़े हुए थे तो क्या वो खत्म हो गए, बर्बाद हो गए? नहीं, ऐसा नहीं है, Delist करी है, लेकिन अगर आपके कॉइन वहां पर पड़े हुए हैं तो वो कॉइन वहां पर भी चमकेंगे आपको, भले ही उनका प्राइस आपको वहां पर नहीं दिखेगा। यानी अगर Recover होगा तो वापस से वहां पर आ जाएंगे, और मान लिया कल के दिन को प्राइस अच्छा होता है तो उस कॉइन को सेल करके आप बाद में निकल सकते हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर luna के फाउंडर का कहना यह है कि I am very I mean Binance के फाउंडर का कहना यह है कि I am very disappointed with how this UST Luna incident was handled और not handled by the Terra team. We requested their team to restore the network, burn the extra minted Luna. देखिए ये बात तो मैं भी कह रहा था बहुत पहले से कि जो एक्स्ट्रा मिंटेड luna है, आपने जो एक्स्ट्रा मिंट कर लिए luna, उन्हें बंद कर दीजिए, फिर से जितनी सर्कुलेटिंग सप्लाई थी उस पर वापस ले आइए। Their team to restore the network, network को रिस्टोर कीजिए and recover the UST peg so far, UST peg जो है उसे Recover कीजिए। We have not gotten any positive response और मच रिस्पॉन्स एट ऑल। तो दोस्तों यहाँ पर Binance ने यह भी बोला कि luna टीम को, luna टीम से उन्हें इस चीज़ पर कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला है कि वो इसे कैसे हैंडल कर रहे हैं। लगता तो ये है कि जो luna का सीईओ है वो चुपचाप बैठ गया, बस सर्कुलेटिंग सप्लाई बढ़ा दी और उसने इसे रिस्टोर करने का काम ही नहीं किया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर टेरा की तरफ से क्या अपडेट आ रहे हैं, टेरा की तरफ से तीन से चार अपडेट आए हैं। सुबह जो अपडेट आया था वो ये आया था कि उन्होंने जो ऑफिशियली हाल्ट है वो ब्लॉक कर दिया है seven six zero seven seven eight nine पर luna का। उसके बाद वो अपडेट देंगे। उसके बाद अभी दो घंटे पहले लगभग अपडेट आया था कि फिर से रिज्यूम कर दिया गया है। Validators have decided to disable on on chain swaps and IBC channels and now close users are encouraged to bridge off chains assets such as BAT to their uh, native chains. और इसके अलावा दोस्तों अपडेट ये भी आया था विल स्टेबल चेन की तरफ से, the community deciding on a new Terra money between restoring a snapshot prior to the attack, removing TFL, fully collateralizing UST and drafting deliberating new mechanism for Luna. We must salvage the remaining value in the ecosystem and community and rebuild the right way. अब दोस्तों यहाँ पर जो luna की तरफ से अपडेट आ रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि वो कम्युनिटी को फिर से बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, फिर से luna के प्राइस को वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए वो समय समय पर एफर्ट डाल रहे हैं। और Binance के सीईओ का कहना यह है कि luna टीम जो है वो कुछ कर नहीं रही है। अब सच्चाई यही है कि luna टाइम ने टीम ने बहुत बड़ी गलती की है। जिस तरह से नंबर टॉप टेन की crypto currencies में आता था, इस तरह की crypto currencies का सडन गिर जाना कोई कोइंसिडेंस तो नहीं हो सकता। या तो टीम ने भारी गलती करी, कोई अटैक हुआ, या तो फिर दोस्तों एक बड़ा स्कैम हुआ। तीन चीज में से एक चीज यहां पर पॉसिबल है। लेकिन अगर स्कैम नहीं हुआ तो अब दोस्तों जो टेरा यानी luna का जो ओनर है, इसे luna के प्राइस को Recover करने की कोशिश करनी चाहिए। अब मैं फिर से आपको यही बोलूंगा कि luna का प्राइस जो बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि Recover करना इंपॉसिबल है, ऐसा नहीं है। luna का प्राइस Recover किया जा सकता है। luna भले ही इस समय पर डेथ हो गई है, उसे पुनर्जीवित किया जा सकता है। luna के प्राइस को फिर से हंड्रेड डॉलर तक पहुंचाया जा सकता है, लेकिन इसके लिए ऑब्वियसली बहुत सारे काम करने होंगे और बहुत ज़्यादा काम करने होंगे, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी luna के फाउंडर्स को। और कोई भी आदमी ऐसा तभी करेगा, केवल वही आदमी ऐसा कर सकता है जो इन्वेस्टर्स के पैसे की वैल्यू को समझता है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि जहां का ये फाउंडर है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो फाउंडर है काफ़ी मुस्कुराता हुआ नजर आ रहा है। जो एक, एक, एक हफ्ते पहले इसने एक इंटरव्यू दिया था, बड़ा भयंकर सा इंटरव्यू था, उसमें काफ़ी ओवर कॉन्फिडेंस दिख रहा था। अभी क्या हालत है उसके बारे में तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन दोस्तों क्या ये आदमी luna के प्राइस को वास्तव में Recover करने की कोशिश करेगा? सवाल यहाँ पर सबसे बड़ा यही उठता है। अगर luna का प्राइस वास्तव में हंड्रेड डॉलर तक भी नहीं जाता, फिफ्टी डॉलर तक भी वापस चला जाता है, तब भी अपने आप में एक बड़ी बात होगी। और फिफ्टी डॉलर तक अगर चला जाता तो फिर से हंड्रेड डॉलर तो चला ही जाएगा।
अब आप में से बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि 50 डॉलर और 100 डॉलर वापस से कैसे जा सकता है, आप तो इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई बहुत ज़्यादा हो गई। तो मैं बोलूँगा सर्कुलेटिंग सप्लाई जिसने बढ़ाई है वो घटा भी तो सकता है। अगर दो दिन के अंदर इतनी ज़्यादा सर्कुलेटिंग सप्लाई आप बढ़ा सकते हो तो उसे बंद भी तो कर सकते हो, एक्स्ट्रा मिंटेड को बंद भी तो कर सकते हो, जिससे इसका प्राइस Recover होगा। वापस से जितने Coins थे मार्केट में luna उतने के उतने Coins हो जाए, वास्तव में नेटवर्क इस्टेब्लिश किया जाए, लोगों को फिर से फेथ दिलाया जाए कि हाँ जो गलती इस बार हुई है वो फिर से गलती नहीं होगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके लिए luna का सीईओ तो जिम्मेदार है ही, इसके लिए बाकी जो बड़ी crypto currencies की कंपनी है, चाहे वो Binance के सीईओ हो, चाहे वो ओकेक्स के सीईओ हो, चाहे वो दोस्तों बड़ी एक्सचेंज के सीईओ हो, चाहे दूसरे Coins के सीईओ हैं, उन सबको मिलाकर टेरा के जो फाउंडर है इस पर दबाव बनाना चाहिए, इससे बोलना चाहिए कि अगर तू हैंडल नहीं कर सकता इस चीज़ को तो हम सब मिलकर हैंडल करते हैं और टेरा को एक बार फिर से पुनर्जीवित करते हैं, क्योंकि यहाँ पर इन्वेस्टर्स का पैसा फंसा हुआ है। अगर ऐसा कंपनीज नहीं करती हैं crypto currencies की तो इसका मतलब crypto currencies आने वाले समय में सक्सेस होना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि नंबर टॉप की crypto currencies जिस पर लोग इतना ज़्यादा बिलीव करते थे, अगर वही करेंसीज इस तरह से धड़ाम गिर गई तो दोस्तों बाकी कौन सी crypto currencies का क्या विश्वास हो सकता है, ये सोचना एक बहुत ही बड़ी बात है। हालांकि क्रिप्टो मार्केट ऐसे कहीं जाने वाला नहीं है, लेकिन स्टेबल करने के लिए कुछ चीज़ों का करना बहुत ज़्यादा जरूरी है और इस समय पर पूरी की पूरी क्रिप्टो कंपनीज के जो बड़े बड़े फाउंडर्स हैं उनको मिलकर ये काम करना चाहिए। दूसरी बड़ी बात यह है, सरकारें जैसे इंडियन गवर्नमेंट हो गई या किसी भी दूसरे गवर्नमेंट की सरकारें हो गई, वो टैक्स भारी भरकम टैक्स लेने के लिए तो आगे कर देती हैं अपने हाथ को, लेकिन जब इस तरह की कोई चीज़ें होती हैं, स्कैम होती हैं, तो उसमें बीच में हस्तक्षेप क्यों नहीं करती? या तो टैक्स भी मत लो या फिर इन चीज़ों में हस्तक्षेप करो। आप जो luna का फाउंडर है, जिस कंट्री का ये फाउंडर है, उस कंट्री की गवर्नमेंट पर दबाव बनाया जाए, भैया तुम्हारे यहाँ के बंदे ने इतनी बड़ी कंपनीज को दो दिन में सडनली कैसे कर दिया, इस पर एक बड़ी कमेटी बढ़ाई जाए, बड़ी जांच बढ़ाई जाए, इनसे luna कंपनी को लेकर किसी दूसरे एक्सपीरियंस बंदे जैसे Binance के सीईओ को हैंडल करने के लिए दी जाए, उन्हें बोला जाए कि आप इसे Recover करिए। इस तरह की चीज़ें दुनिया में होनी चाहिए। जबकि इंडियन गवर्नमेंट इंडियन गवर्नमेंट का भी यहाँ पर पैसा फंसा हुआ था, यूएसए के लोगों का भी पैसा फंसा हुआ था, तो इन गवर्नमेंट को आपस में मिलकर जहाँ का ये फाउंडर है वहाँ की गवर्नमेंट पर दबाव बनाना चाहिए। कोरिया का है जहाँ का भी है वो मुझे नहीं पता, और बोलना चाहिए कि इस तरीके से इसे या तो पकड़ो, जेल में बंद करो, इसे सजा दो, या तो फिर पूरी की पूरी छानबीन हो कि luna कॉइन का प्राइस गिरने के पीछे क्या स्कैम है, कैसे गिरा, कैसे इसे टीम ने हैंडल करा। अगर इससे हैंडल नहीं किया गया तो किसी दूसरी टीम को ये काम देना चाहिए और उसे हैंडल करने के लिए दे, देना चाहिए, जिससे इन्वेस्टर्स के पैसे पर कोई असर ना हो। अगर सरकारें टैक्स लेती हैं तो सरकार की इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इतनी दायित्व तो बनती ही बनती है। हालांकि luna में सबसे ज़्यादा पैसा यूएसए से लोगों का यहाँ पर फंसा हुआ था, उसके बाद चाइना का, फिर जर्मनी, जापान, ऑस्ट्रेलिया का। चाइना आप बोलोगे कि चाइना ने तो बैन कर दिया था, लेकिन ऐसा नहीं है, वहाँ के लोगों ने भी इन्वेस्ट कर रखा है। अब सवाल ये उठता है, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि luna कॉइन के साथ साथ और कौन कौन से कॉइन आपको यहाँ पर बर्बाद कर सकते हैं। और बहुत सारे लोग आपको पर्टिकुलर Coins का नाम लेकर बता रहे हैं। देखिए दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो luna जब तक सही था तब तक कोई luna को भी नहीं बोल रहा था कि बर्बाद हो जाएगा। luna को भी लोग बोल रहे थे कि बिटकॉइन से भी ऊपर चला जाएगा। और अब बहुत सारे ऐसे अलग अलग कॉइन के नाम बता रहे, कोई नियर का नाम बता रहा है, कोई एमसी का नाम बता रहा है, कोई किसी दूसरे Coins का नाम बता रहा है कि ये भी बर्बाद हो जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं होता। अभी भी हज़ार प्लस crypto currencies हैं, उनमें से कौन सी crypto currencies बर्बाद होगी, किस कंपनीज के फाउंडर के मन में आज की डेट में क्या चल रहा है, उस बारे में कहना बहुत मुश्किल है। लेकिन एक बात जरूर है, ऐसे इंसिडेंट्स जैसा luna के साथ हुआ था दस साल में एक आध बार होता है। जनरली इतनी अच्छी जो कंपनीज होती हैं, जो स्टेबल कॉइन है, उनके साथ ऐसा नहीं होता। ये बहुत ही ज़्यादा दुखद कोइंसिडेंट्स होते हैं, या फिर दोस्तों किसी बड़ा जो इनका फाउंडर होता है या इनके टीम का कोई बड़ा मेंबर होता है या फिर कोई हैकर्स होता है, उसके दिमाग में बहुत ही बुरी चीज़ कोई आ चुकी होती है जिसकी वजह से ऐसा होता है। जनरली ऐसा नहीं होता कि एक इतनी बड़ी कंपनी अचानक से धराशायी हो जाए। तो दोस्तों दूसरे Coins का, किसी भी Coins का नाम लेकर कहना काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है। जिन Coins का नाम लोग ले रहे हैं, हो सकता है उनमें से कुछ Coins आने वाले समय में बहुत आगे चले जाएं और फिर वही कॉइन उन, उन्हें, उन्हें प्रमोट करने लगे, और जब वो प्रमोट करने लगे लोग वहाँ पर खूब पैसा इन्वेस्ट कर दें तब गिर जाएं। ऐसा आपको सोचना बहुत मुश्किल है। लेकिन फिर भी एक छोटी सी चीज़ मैं यहाँ पर आपको बता दूं, अगर आप फिर भी इन्वेस्ट करते हैं तो थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखें कि एक तो उस कॉइन की टेक्नोलॉजी अच्छी हो, दूसरा इस चीज़ का ध्यान रखें कि ये जो कॉइन है ये किसी अच्छे डेवलप्ड कंट्रीज़ में विकसित हुआ हो। भले ही इंडिया में विकसित हुआ हो, इंडिया में भी बहुत सारे जो अच्छे Coins हैं वो काफ़ी ईमानदार उनकी टीम टीमें हैं। इसके अलावा यूएसए, कनाडा वगैरह के जो Coins होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा ईमानदारी से काम करते हैं, दुबई वगैरह के जो कॉइन होते हैं। लेकिन अगर आप चाइना वाली साइड में जाओगे, China, south south Korea, North Korea, यहाँ पर जो कॉइन डेवलप होते हैं, इंडोनेशिया, यहाँ पर जो कॉइन डेवलप होते हैं, उन पर विश्वास कम से कम कीजिए, क्योंकि यहाँ, यहाँ के जो फाउंडर्स हैं, यहाँ की सरकारों के ना तो रूल स्ट्रिक्ट हैं या ना ही यहाँ के फाउंडर ईमानदार हैं। इसलिए पहले ही देख लें भैया इस कॉइन का फाउंडर कहाँ से है, साउथ कोरिया तो नहीं है, नॉर्थ कोरिया तो नहीं है, चाइना तो नहीं है। अगर इन कंट्रीज़ में या एक दो ऐसी चाइना साइड की जो कंट्रीज़ हैं उनसे बच कर रहे हैं, बाकी जो फाउंडर्स हैं, इंडिया के फाउंडर्स हैं, बाकी जो कनाडा के फाउंडर हैं, यूएसए के फाउंडर हैं, या किसी जापान के फाउंडर हैं, जर्मनी के फाउंडर हैं, ऑस्ट्रेलिया के फाउंडर हैं, इन कंपनीज के जो फाउंडर हैं ना वो जल्दी से ऐसा काम नहीं करेंगे। तो दोस्तों luna क्या वापस वास्तव में दस डॉलर जाएगा? मैं फिर से आपको बता देता हूँ, luna का दस डॉलर पर जाना पॉसिबल है, लेकिन ये तभी पॉसिबल होता है जब luna का फाउंडर्स और क्रिप्टो की दूसरी कम्युनिटीज़, दूसरी कंपनीज वास्तव में मिलकर काम करेंगी और luna को पुनर्जीवित करने का काम करेंगी। अगर क्रिप्टो की बड़ी कंपनीज के ओनर्स को, क्रिप्टो की बड़ी कम्युनिटीज़ को इन्वेस्टर्स के पैसे की थोड़ी भी चिंता है तो इस चीज़ पर काम जरूर किया जाएगा, ये पुनर्जीवित होगा। अगर नहीं है तो फिर कुछ नहीं होने वाला। Thank you very much, all the very best.